कि यह कि पठानिया स्पिकिंग अरे इंग्लिश को मारो गोली और हिंदी में समझो मैं जीवन लाल बोल रहा हूं जीवन लाल टंडेल ओ सर आप कहिए क्या हुको में सर मुझे सिर्फ एक घंटे में ये बताओ कि सुर्यदेव सिंग ने जिन जिन को गिर्फतार किया है वो सब और हम से जादा कुछ भी नहीं सकते क्योंकि यही रहता का है वह नहीं मालूं मों तो फिर यह बताओ कि मिलता कहा है मैं उत से आज ही मिलना चाहता हूं सर वह रोज सुबढ़ ऑफिस में 12 और एक के बीच में आते हैं सर यह लिस्ट उन लोगों कि यह जिनें आप से मिलना ह सर पंत्री जी आपसे मिलना चाहते हैं टंडेल का नाव है क्या इसमें जी नहीं सर आज तो हम अपना एक एक मिनट दूसरों को दे चुके हैं दम लेने की फुरसत नहीं होगी ऐसा करो मंत्री जी को कल दूपैर के बाद की कोई भी अपार्मेंट दे दो अरे अंग्रेजी को मारो गोली और हिंदी में समझो इस राज्य के एक मंत्री से मिलने के लिए उसके पास वक्त नहीं है मैं पूछता हूं वो हमारी खाता है या हम मुझकी इसमें आपके और हमारे खाने की बाद कहां से आगए आप यहां अचानक आप अधारे हैं और हम आज का सारा वक्त तौड़ों को दे चुके हैं आखिर हम सब जनता ही के तुस्सेवक हैं कुछी मिलने पर यह समझ लेना कि साही सरकार आभी की है इसे हम कैसे मान लें आप मुझे यह न समझाएं कि सरकार किसकी है आप सिर्फ इतना समझिए कि आप एक सरकारी नोकर हैं और आपके सामने खड़ा हुआ यह इनसान इस राज्यकात मंत्री है खादी के कपड़े पहनने से और टोपी लगा लेने से कोई भात्मा गांधी नहीं बन जाता और सुनिए हमें नेताओं की भाषा ना तो पहले समझ आई थी और ना कभी आएगी भाषा भाषा छोड़ो ब्रिगेडियर मैं जो आपसे कहना है आपने जो कुछ भी कहना है कल कहलीजिएगा आपके अपॉइमेंट डूट करवा दी गई है और एक बात ये भी आज रखिए कि हमसे बगार अपॉइमेंट के कोई नहीं मिल सकता और जहां तक हमारा तालुक ह अब किसी से भी किसी वक्त भी कहीं भी मिल सकते हैं हमारा जब दिल जाए शायद आपने वो लेटर नहीं पढ़ा जो सेंट्रल गौर्मन ने आपको भेजा है उसमें खासुल खास ओर्डर है कि हमारे किसी भी काम में कोई भी दखल अंदाजिन नहीं कर सकता नमस्कार नमस्कार